नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Abhishek. तो चलिए शुरू करते हैं आज के हिंदू editorial की डिटेल एनालिसिस। दोस्तों आज की टॉपिक है गेटिंग रेडी। गेटिंग रेडी का मतलब होता है तैयार होना। India during its G twenty presidency needs to bring all nations in line with its vision. अब दोस्तों इंडिया को जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी मिलने वाली है, तो इस दौरान इंडिया को ज़रूरत होगी कि सभी नेशंस को अपने विज़न के अकॉर्डिंग कोऑर्डिनेट कर ले, ठीक है। मतलब अपने जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के दौरान इंडिया को ये इंश्योर करना पड़ेगा कि जितनी भी नेशंस है वो उसके विज़न के अकॉर्डिंग कोऑर्डिनेट हो जाएं, ठीक। With the hand over of the gavel from Indonesian president Joko Widodo. अब दोस्तों जी ट्वेंटी की एक परंपरा होती है कि जब इसमें प्रेसिडेंसी हैंड ओवर की जाती है तो उस दौरान एक छोटा सा हैमर होता है, उसको हम लोग गैवल कहते हैं, ठीक है। तो ये हैंड ओवर किया जाता है नेक्स्ट, अ, प्रेसिडेंसी नेशन के हेड को, ठीक है। तो यहाँ पे इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विदोदो ने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को ये गैवल हैंड ओवर किया और इसी के साथ जो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है वो इंडिया के पास आ गई, ठीक। Prime minister Narendra Modi took over leadership of the G twenty process on Wednesday. मतलब इस वेडनेसडे को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने गैवल होल्ड करने के साथ साथ जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी अपने पास ले ली है, ठीक है। Which will position India at the helm of forming consensus among the most advanced economies over the next year. इसके साथ ही दोस्तों इंडिया जो है वो इंचार्ज बन गया है, हेल्म मतलब होता है इंचार्ज बन गया है नेक्स्ट ईयर जितनी भी एडवांस्ड इकोनॉमीज हैं उनको कंसेंसस में लाने के लिए, उनको सहमति में लाने के लिए इंडिया जो है वो इंचार्ज बन गया है, ठीक है। India's presidency which begins on December one. अब दोस्तों इंडिया की जो प्रेसिडेंसी है, जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है, वो इसी साल दिसंबर वन में शुरू हो जाएगी। कम्स एट अ टाइम, ये एक ऐसे समय पे आई है when the world faces economic hardship, जब पूरे विश्व को एक इकोनॉमिक हार्डशिप फेस करना पड़ रहा है, एक आर्थिक कठिनाई फेस करना पड़ रहा है and global recessionary trends face करना पड़ रहा है, मतलब एक वैश्विक मंदी देखने को मिल रही है पूरे विश्व में। पूरा देश की जो जितनी भी इकोनॉमीज़ हैं, पूरे विश्व की जितनी भी इकोनॉमीज़ हैं वो सभी डाउनवर्ड शिफ्ट हो रही हैं, ठीक है। In addition the political polarisation between the US and the European Union and the Russia. इसी के साथ साथ दोस्तों हमें एक पोलराइजेशन देखने को मिल रहा है, हमें एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन देखने को मिल रहा है, किसके किसके बीच में? यूएस, यूरोप और रशिया के बीच में, ठीक है। यूएस और यूरोपियन यूनियन एक तरफ है और रशिया जो है वो दूसरी तरफ है। पोलराइजेशन मतलब होता है ध्रुवीकरण या फिर ग्रुप फॉर्म नहीं हो जाता, तो इन दोनों के बीच में हमें एक ध्रुवीकरण देखने को मिल रहा है। All G20 members will make every meeting that India will host fraught with tensions. तो इस दौरान क्या होगा दोस्तों, अपने जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के दौरान इंडिया जितनी भी मीटिंग्स होल्ड करेगा, जितने भी जी ट्वेंटी मेंबर्स हैं उन सभी मीटिंग्स को टेंशन से भर देंगे। फ्रॉड मतलब होता है फिल कर देना, ठीक है। But the G twenty summit in Bali provided some positive signals, ठीक है। लेकिन दोस्तों जो अभी हाल ही में बाली में एक जी ट्वेंटी समिट हुई है वो कुछ पॉजिटिव सिग्नल्स शो कर रहे हैं, ठीक है। Despite fears from G twenty members would fail to produce a joint statement. अब दोस्तों कुछ डर था कि जी ट्वेंटी जो मेंबर्स हैं वो एक जॉइंट स्टेटमेंट को प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे, इसके बावजूद Sherpas of each delegation Persevered to reach a seventy page consensus document. जितने भी डेलीगेशन के शेरपास थे, शेरपास हम कहते हैं लीडर्स थे, वो कंटिन्यूअस एफर्ट करते गए। परसर्व्ड मतलब होता है कंटिन्यूअस एफर्ट करना, ठीक है। To reach a seventeen page consensus document, एक सत्रह पेज के कंसेंसस डॉक्यूमेंट तक पहुँचने के लिए। कंसेंसस मतलब होता है वही एक सर्वसहमति वाला एक डॉक्यूमेंट जो किसी भी मीटिंग के बाद में एक समरी, एक फाइनल डॉक्यूमेंट रिलीज होता है जिसमें सभी मेंबर्स की सर्वसहमति होती है, ठीक है। तो इस पेज को पहुँचने के लिए सभी डेलीगेशंस के सभी लीडर्स द्वारा एक अच्छा एफर्ट किया गया। Expectedly there was trouble over the paragraphs on the Russia Ukraine conflict. Expectedly मतलब जैसा कि एक्सपेक्ट किया गया था, जो रशिया और यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट को लेके जो पैराग्राफ बनने वाला था उसमें बहुत ज़्यादा ट्रबल होगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। India's role in tempering some of the language during the negotiations. Tempering मतलब होता है मॉडिफाई करना, नेगोशिएशंस मतलब होता है बातचीत। तो इंडिया का जो रोल था, इंडिया का जो रोल था बातचीत के दौरान कुछ लैंग्वेज को बदलने का, वो सफल हुआ, ठीक है। हैज़ बीन हाईलाइटेड, और उसको हाईलाइट भी किया गया फाइनल कंसेंसस डॉक्यूमेंट में। And mister Modi's phrase at the S C O summit in September. और दोस्तों अभी हाल ही में सितंबर में जब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की एक मीटिंग हुई थी, उस दौरान जो मिस्टर मोदी और रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन की एक बायलैटरल टॉक हुई थी, तो रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को मोदी ने कहा था कि this is not an era of war. तो ये जो एक बहुत ही फेमस स्टेटमेंट थी उसको भी इस कंसेंसस डॉक्यूमेंट में शामिल किया गया है, ठीक है। Was included in the final statement, इसको भी इन फाइनल स्टेटमेंट में इंक्लूड किया गया है। The majority of the G twenty leadership was not in favour of equivocating on the conflict. अब ज़्यादातर ज़्यादातर जो मेंबर्स थे जी ट्वेंटी के, वो इस बात के पक्ष में नहीं थे कि वो इस कॉन्फ्लिक्ट को इक्विवोकेट करें। इक्विवोकेट मतलब होता है जब आप बात को गोल मलोल करके बोलते रहते हैं, ना किसी के पक्ष में बोलते हैं ना किसी के अगेंस्ट में बोलते हैं, ठीक है। जैसा कि इंडिया इस समय कर रहा है, ना तो ये रशिया के अगेंस्ट में बोल रहा है और ना ये यूक्रेन के फेवर में बोल रहा है, ठीक है। तो उसी तरीके से ज़्यादातर जी ट्वेंटी लीडर्स जो थे वो इस बात को इक्विवोकेट करना नहीं चाहते थे, as India and few other countries have been doing, जैसा कि इंडिया और कुछ अदर कंट्रीज जो हैं वो कर रही हैं इस समय। And the joint communique said that most members strongly condemn the war in Ukraine. Communique मतलब होता है जो एक फाइनल ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है उसमें यह कहा गया है कि ज़्यादातर मेंबर जो हैं जी ट्वेंटी के, मतलब उन बीस मेंबर्स में ज़्यादातर मेंबर जो हैं वो इस वॉर की, इस युद्ध की कड़ी निंदा करते हैं। कंडेम्ड मतलब होता है निंदा करना, ठीक है। It was a positive sign that while Russia protected the statement. अब दोस्तों इसमें भी एक पॉजिटिव साइन देखने को मिली है, जहां दोस्तों एक तरफ रशिया ने इस स्टेटमेंट का कि we all condemn the war on Ukraine, ठीक है, तो इस स्टेटमेंट का करंट कड़ा विरोध किया है its foreign minister Sergei Lavrov. अब दोस्तों आपको पता होगा कि जी ट्वेंटी मीटिंग में पुतिन के जगह उन्होंने अपने फॉरेन मिनिस्टर सर्जी लेवरोव को भेजा था, ठीक है। तो उस समय सर्जी लेवरोव ने इस स्टेटमेंट का कड़ा विरोध किया। And president Putin absence actually contributed to a more manageable summit for Indonesia. और दोस्तों प्रेसिडेंट पुतिन का एब्सेंट होना मतलब जी ट्वेंटी मीटिंग में प्रेजेंट ना होना, इससे जी ट्वेंटी मीटिंग जो है एक अच्छे तरीके से संपन्न हो गई, क्योंकि अगर वो होते हैं तो बहुत चीज़ों में उनके द्वारा कड़ा विरोध किया जाता, तो इस, उनके ना होने की वजह से एक्चुअली में जी ट्वेंटी मीटिंग जो है बहुत ही सफल तरीके से ऑर्गेनाइज हुई, ठीक है। The fact that Mister Modi also extended his hand to Chinese President Xi Jinping during the banquet is in contrast to their stony demeanour, ठीक है। अब दोस्तों हमको जी ट्वेंटी मीटिंग दौरान एक और चीज़ देखने को मिली कि यहाँ पे मिस्टर मोदी ने बैंक्वेट के दौरान, मतलब जब दोस्तों डिनर चल रहा था उस दौरान मिस्टर मोदी ने शी जिनपिंग के सामने अपना हाथ फैलाया, ठीक है, हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ फैलाया during the banquet is in contrast. अब दोस्तों ये एक विरोधाभास है, किसकी विरोधाभास है? To their stony demeanour at the S C O summit in September, क्योंकि जब दोस्तों सितंबर में एस सी ओ समिट हुई थी, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग हुई थी, उन उस दौरान भी दोनों नेशन जो थे आमने सामने आए थे, लेकिन उस दौरान दोनों का बहुत ही स्टोनी डेमनोर था, मतलब डेमनोर मतलब होता है एटीट्यूड, स्टोनी मतलब होता है पत्थर दिल एटीट्यूड था, मतलब कि दोनों एक तरफ एक दूसरे की तरफ देखना भी नहीं चाहते थे, लेकिन इस समय कॉन्ट्रास्ट करते हुए मिस्टर मोदी ने उनकी तरफ हाथ फैलाया, ठीक है। That could signal a thaw in talks between them for the first time since the LAC standoff. दोस्तों थॉ मतलब होता है ठंडक। इससे क्या हुआ कि उन दोनों के बीच में जो एक लड़ाई चल रही थी चाइना और इंडिया के बीच में, LAC stand off मतलब कि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है उसमें जो लड़ाई हुई थी 2020 में, तब से इन दोनों देश के बीच में कोई बातचीत नहीं चली थी, तो उन दोनों के बीच में जो एक गर्माहट चली थी उसमें हल्की सी ठंडक देखने को मिली है इस जी ट्वेंटी समिट में, ठीक है। While Mister Modi may have to explain this shift domestically. अब दोस्तों मिस्टर मोदी को जहां अपने देशवासियों को इस मूव के, अपने इस मूव, शिफ्ट मतलब होता है अपने इस मूव के बारे में अपने देशवासियों को समझाना पड़ेगा। His decision to speak to the Chinese president also reflect the practical reality that India as a host of G twenty and the S C O in twenty twenty three. अब दोस्तों उनका जो मूव था कि वो चाइनीज़ प्रेसिडेंट के सामने अपना हाथ फैलाए थे, उनके सामने मतलब ये जो मूव था वो शो करता है कि इंडिया जो है, क्योंकि इसके पास अगले साल की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी भी है और अगले साल ये एस सी ओ भी हो, इंडिया ही होस्ट करने वाला है, तो it will need to ensure the full participation of those groupings. तो इंडिया को नीड है कि इसको इंश्योर करना है, इसको ये बात इंश्योर करनी है कि जितने भी नेशंस हैं, जितने भी जी ट्वेंटी मेंबर्स हैं, चाहे वो इसके दोस्त हो चाहे वो इसके दुश्मन है, सभी को इसको पार्टिसिपेट करवाना है अपने इंडिया में, ठीक है, अपने इंडिया में होने वाले जी ट्वेंटी में और एस सी ओ में, ठीक है। That include rival such as China and Pakistan, भले वो चाइना हो भले वो पाकिस्तान हो, लेकिन इंडिया को जी ट्वेंटी और एस सी ओ को सफल बनाने के लिए इन सभी को इंश्योर करना पड़ेगा कि ये सभी हमारी मीटिंग में प्रेजेंट हों, ठीक है। More such pragmatism will be necessary for India in its year of G twenty presidency. इस तरह का और ज़्यादा प्रैक्टिकल अप्रोच की ज़रूरत होगी इंडिया को अपने जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के दौरान। प्रैग्मेटिज्म मतलब होता है प्रैक्टिकल अप्रोच, ठीक है। With about two hundred meetings plan, क्योंकि दोस्तों जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के दौरान इंडिया में लगभग दो सौ मीटिंग्स प्लान की गई हैं, ठीक है। तो उन सभी मीटिंग्स दौरान इंडिया को और ज़्यादा प्रैक्टिकल अप्रोच लेनी पड़ेगी।
To achieve this New Delhi will have to bring on board all countries with its vision for forum's future ठीक है? अब मतलब कि ये जो जी ट्वेंटी का फोरम है, इसके फ्यूचर को लेके इंडिया को ये इंश्योर करना पड़ेगा कि सभी कंट्रीज़ जो हैं वो उसके विजन के अकॉर्डिंग कोऑर्डिनेट हो जाएँ, ठीक है? Steering the world's economic leadership through this difficult phase इस डिफ़िकल्ट फ़ील्ड से इंडिया को वर्ल्ड को आगे निकालने में अपना योगदान देना पड़ेगा। स्टीयरिंग मतलब होता है गाइड करना पड़ेगा, ठीक है? And preparing for future perils perils मतलब होता है डिफ़िकल्टीज जो फ्यूचर की डिफ़िकल्टीज होने वाली हैं, उसके लिए प्रिपेयर करना पड़ेगा इंक्लूडिंग क्लाइमेट चेंज और जलवायु परिवर्तन है उसके खिलाफ एंड ग्लोबल वार्मिंग के खिलाफ फ़ूड एंड एनर्जी शॉर्टेजेस जो खाद्य सुरक्षा देनी पड़ेगी टेररिज्म एंड कॉन्फ्लिक्ट आतंकवाद को कम करने के लिए और ब्रिजिंग द डिजिटल डिवाइड और दोस्तों जो एक डिजिटल डिवाइड फैलता चला जा रहा है, उसको कम करने के लिए इंडिया को सभी लोगों को अपने साथ लाने की ज़रूरत होगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज के editorial की analysis समझ आई होगी। कैसी लगी analysis प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप करिएगा। Thank you.